Jay Hind साथियों, कैसे हो आप सभी? साथियों, आप सभी लोगों का bihar daroga का प्रैक्टिस सेट डेली बेस से प्रोवाइड किया जा रहा है। आप सभी को पता ही होगा bihar daroga के जो सिलेबस दिया गया है यानी Adhunik bharat, Adhunik bharat से आप सभी लोग का बहुत अच्छा खासा क्वेश्चन पूछा जाता है। सभी इसमें ज़्यादा देखा जाए तो वेटेज आपका क्वेश्चन Adhunik bharat का यानी मॉडर्न हिस्ट्री का होता है। अभी क्या है कि आज का जो मैं आपको सेट कराने वाला हूँ गवर्नर जनरल और वायसराय से संबंधित आपका क्वेश्चन होने वाला है। यहाँ से डायरेक्टली क्वेश्चन आपका दरोगा में देखने को मिलता है। अगर आपका ये टॉपिक क्लियर है तो आप सभी लोग अच्छा खासा यहाँ पे स्कोर कीजिएगा और अपना स्कोर जरूर बताइएगा कि आप सभी लोग कितना स्कोर कर पा रहे हैं। ठीक है, चलिए आज का पहला प्रश्न क्या है इसको हम देखते हैं। कहता है भारतीय राज्यों पर अंग्रेजी प्रभुत्व स्थापित करने के लिए किसने प्रशासन के, प्रशासन में सहायक संधि प्रणाली का सूत्रपात किया था? तो इसका आंसर आपका यहाँ पे बी हो जाएगा, लॉर्ड वेलेजली। Lord Wellesley. अगला प्रश्न है कि ब्रिटिश द्वारा कुशासन का बहाना लेकर के निम्नलिखित प्रांतों में से किस एक का शासन हटा दिया गया? इसका आंसर आपका यहाँ पे ए हो जाएगा, अवध हो जाएगा। क्या हो जाएगा? अवध सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर थ्री, कहता है पब्लिक वर्कर्स डिपार्टमेंट को 1845 से 1855 के दौरान स्वरूप देने वाले कौन थे? तो इसका आंसर आपका यहाँ पे ए हो जाएगा, लॉर्ड डलहौजी। क्या हो जाएगा? लॉर्ड डलहौजी। अगला प्रश्न है निम्न में से कौन एक भारत का प्रथम वायसराय था? वेरी इंपॉर्टेंट आपके लिए ये प्रश्न बन जाता है। तो प्रथम वायसराय भारत का पूछा गया है तो इसका आंसर आपका यहाँ पे सी हो जाएगा, लॉर्ड कैनिंग। क्या हो जाएगा? Lord Canning. आते हैं क्वेश्चन नंबर पांचवें पे, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। बताइए, रॉबर्ट क्लाइव बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल थे, विलियम बैटिंक भारत के प्रथम गवर्नर जनरल थे। तो इस प्रकार से इसका आंसर क्या होगा आप सभी लोग याद रखिएगा, विलियम बैटिंक भारत के प्रथम गवर्नर जनरल थे। ऑप्शन आपका यहाँ पे बी सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि ईस्ट इंडिया कंपनी का राजपूत राज्यों में सहायक संधि करने का मुख्य उद्देश्य क्या था? यहाँ पर मुख्य उद्देश्य पूछा गया है तो इसका आंसर आपका डी हो जाएगा, अंग्रेजों की प्रभुसत्ता स्थापित करना। क्या हो जाएगा? अंग्रेजों की प्रभुसत्ता स्थापित करना। अगला प्रश्न है कि भारत में ब्रिटिश शासन के दौरान निम्नलिखित राजसी राज्यों के विलय क्रम पर विचार कीजिए। तो इसका सही आंसर आपका क्वेश्चन नंबर सेवन का आ, सी हो जाएगा। आ, क्या बोलते हैं यहाँ पे, एक सेकेंड, थोड़ा सा थोड़ा सा मिस्टेक हो रहा है, एक सेकेंड। तो सेवन का आंसर देखा जाए तो आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, तीन दो एक यानी सतारा हो जाएगा। उसके बाद आपका संभलपुर हो जाएगा और पहला आपका यहाँ पे झांसी हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न है कि विधवा पुनर्विवाह अधिनियम किसके शासन में क्रियान्वित किया गया था?
तो इसका आंसर आपका एट का देखा जाए तो आपका यहाँ पे ऑप्शन ए हो जाएगा लॉर्ड डलहौजी। क्या हो जाएगा? लॉर्ड डलहौजी आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि अपने पुत्र के स्थान पर दूसरे उत्तराधिकारी को गोद लेने के अधिकार को पुनः स्थापित किया था किसने? तो इसका आंसर यहाँ पे क्या होगा बताइए। तो इसका आंसर आपका नाइन का देखा जाए तो अठारह की सामग्री की घोषणा, यानी ऑप्शन आपका यहाँ पे डी सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? बताइएगा, बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? तो इसका सही आंसर आपका टेन का वारेन हेस्टिंग हो जाएगा। ऑप्शन आपका यहाँ पे बी सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि उस समय जब नेपोलियन की शक्ति के सामने यूरोप में साम्राज्य धाराशाही हो रहे थे, नीचे लिखे गवर्नर जनरल जनरलों जनरलों में से किस एक ने भारत में ब्रिटिश पटाखा फहराए रखा? तो इसका आंसर आपका सी हो जाएगा, लॉर्ड वेलेजली। क्या हो जाएगा? Lord Wellesley. अगला प्रश्न है बारह नंबर, लॉर्ड डलहौजी की विलय नीति का प्रथम शिकार निम्नलिखित में से कौन हुआ था? विलय नीति पूछा गया है, तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके लिए बन जाता है। तो इसका सही आंसर आपका बारह का देखा जाए तो आपका सतारा हो जाएगा। ऑप्शन आपका यहाँ पे विलय नीति बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि एक नवंबर अठारह को महारानी विक्टोरिया का घोषणा पत्र इलाहाबाद में पढ़ करके किसने सुनाया था? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप नोट डाउन कर लीजिएगा। तो इसका आंसर आप सभी लोग याद रखेंगे, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा, लॉर्ड कैनिंग के द्वारा ये पत्र घोषणा सुनाया गया था, महारानी विक्टोरिया की घोषणा, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है कि महारानी विक्टोरिया को भारत की सामग्री नियुक्त किया गया कब? सामग्री नियुक्त किया गया था कब? तो इसका आंसर आपका यहाँ पे अठारह में किया गया था। कब किया गया था? अठारह में। अगला प्रश्न है, किस वायसराय की हत्या अंडमान निकोबार द्वीप समूह में जब वे भ्रमण पर थे एक पंडित अपराधी सॉरी एक दंडित अपराधी द्वारा किया गया था? तो इसका आंसर आपका पंद्रह का देखा जाए तो आपका लॉर्ड मेयो हो जाएगा। इन्हीं के I think समय जनगणना हुआ था, तो इसका आप याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर सोलह देखते हैं कि निम्न कथनों में कौन सा सही है, बताइए। इसका आंसर आपका यहाँ पे डी हो जाएगा। लॉर्ड डलहौजी ने द्युति के सिद्धांत के आधार पर ब्रिटिश साम्राज्य में समृद्ध क्षेत्र जोड़े थे, तो इस प्रकार से आपका सही आंसर डी हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि आंग्ल नेपाल युद्ध जिसके शासनकाल में हुआ था वह आपका कौन सा है? याद रखिएगा, आंग्ल नेपाल युद्ध पूछा गया है, तो इसका आंसर आपका यहाँ पे लॉर्ड हेस्टिंग हो जाएगा, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि अंग्रेजों द्वारा सिंध विजय संपन्न हुआ था। अंग्रेजों द्वारा सिंध विजय संपन्न हुआ था, तो ये आपका संपन्न हुआ था लॉर्ड एलनबरो के समय में। किसके समय में? लॉर्ड एलनबरो के समय में ये आपका संपन्न हो गया था। अफगानिस्तान के प्रति एक जोश भरी अग्र यानी फॉरवर्ड नीति का अनुसरण करने वाला गवर्नर जनरल कौन था?
तो आंसर आपका ऑप्शन डी हो जाएगा लीटन। क्या हो जाएगा? लीटन आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, कलकत्ता में एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना के समय बंगाल का गवर्नर जनरल कौन था? जब कलकत्ता में एशियाटिक सोसाइटी की जब स्थापना हुआ था तो उस टाइम बंगाल का एक गवर्नर जनरल था, उसका नाम याद रखेंगे लॉर्ड वारेन हेस्टिंग। क्या हो जाएगा? वारेन हेस्टिंग आपका सही आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो आपका ऑप्शन डी हो जाएगा लॉर्ड कार्नवालिस तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध। आप इसको ऊपर वाला देख लीजिएगा हेक्टर मुनरो बक्सर का युद्ध से संबंधित है, लॉर्ड हेस्टिंग आंग्ल नेपाल युद्ध से संबंधित है और लॉर्ड वेलेजली जो है चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध से संबंधित है। तो आपका ऑप्शन क्वेश्चन नंबर के हिसाब से डी हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि सिंध पर ब्रिटिश ने कब्जा किया था, बताइए सिंध पर ब्रिटिश ने कब्जा किया था कौन से ईस्वी में? तो ये किया गया था अठारह में। याद रखेंगे सभी लोग, अठारह में आपका उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस गवर्नर जनरल ने भारत में दास प्रथा को समाप्त किया था? याद रखिएगा दास प्रथा को समाप्त किया था, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप स्टार बना लीजिए। तो इसका आंसर आप याद रखिएगा लॉर्ड एलनबरो। क्या हो जाएगा? लॉर्ड एलनबरो के द्वारा दास प्रथा को यहाँ पर समाप्त किया गया था। चलिए आगे देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। कहता है कौन भारत का वायसराय सबसे दीर्घकाल तक था? तो इसका आंसर आपका यहाँ पे ए हो जाएगा लॉर्ड कर्जन। क्या हो जाएगा? लॉर्ड कर्जन आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि इल्बर्ट बिल विवाद किससे संबंधित था? इल्बर्ट जो बिल था वो विवाद हुआ था वो किससे संबंधित था? तो वो आपका याद रखना पड़ेगा आप सभी लोग को, आपका यूरोप के लोगों के आ, लोगों के मामलों की सुनवाई करने के लिए भारतीय न्यायाधीशों पर लगाई गई अयोग्यताओं को हटाना जाना। इस प्रकार से ऑप्शन आपका यहाँ पे ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि सुरक्षा प्रकोष्ठ नीति किससे संबंधित है? जो सुरक्षा प्रकोष्ठ नीति है ये आपका देखा जाए तो किससे संबंधित है बताइएगा। तो आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए वारेन हेस्टिंग। क्या हो जाएगा? वारेन हेस्टिंग आपका सही आंसर हो जाएगा। तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध संबंधित है किससे? जो तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध हुआ था यह आपका संबंधित है ऑप्शन सी लॉर्ड हेस्टिंग से। देखिए एक वारेन हेस्टिंग अलग है और लॉर्ड हेस्टिंग अलग है, तो आप कंफ्यूज ना होइएगा, ठीक है, लॉर्ड हेस्टिंग कीजिएगा। अगला प्रश्न क्या है? क्वेश्चन नंबर 28, निम्नलिखित में से कौन अवध का ब्रिटिश रेजिडेंट था? अवध का ब्रिटिश साम्राज्य में विलय हुआ था। तो इस प्रकार से इसका आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा जेम्स आउट्रम। क्या हो जाएगा? जेम्स आउट्रम। ये आपका सभी प्रश्न प्रीवियस ईयर पूछा गया है। 29 देखते हैं कि निम्न युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित है। निम्न युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित है तो बताइएगा। तो इसका आंसर आपका लॉर्ड कार्नवालिस स्थायी बंदोबस्त। क्या हो जाएगा? ऑप्शन आपका यहाँ पे ए सही आंसर हो जाएगा। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 30 पे। भारत में स्थानीय स्वायत्तशाही स्वायत्तशासी संस्थाएं अठारह सौ बयासी में सशक्त किया गया था किसके द्वारा?
तो ये किया गया था लॉर्ड रिपन के द्वारा। याद रखेंगे सभी लोग, लॉर्ड रिपन हो जाएगा आंसर। आप सभी लोग वीडियो को शेयर भी कर दिया कीजिए, क्योंकि आप सभी लोग के लिए ही वीडियो बनाया जा रहा है, ताकि आपका स्कोर एग्जाम में अच्छा खासा हो पाए। लाइक तो जरूर ही कर दिया कीजिए, क्योंकि आप एक लाइक कर ही सकते हैं अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है। इसमें देखिए आपको मिलान करके बताना है, तो इसको आप अच्छे से देख लीजिए। अगर वीडियो रोक के मिलाना चाहते हैं तो आप इसको मिला लीजिएगा। अगर बात करें हम बंगाल में दोहरा शासन, तो ये आपका बंगाल में दोहरा शासन क्लाइव के समय में। उसके बाद जो आपका अंग्रेजी शिक्षा आ, क्या बोलते हैं, ये आपका चला जाएगा विलियम बैटिंग। और बात करेंगे प्रेस आ, प्रेस पर से जो प्रतिबंध हटाया गया था वो चार्ल्स मेटकॉफ के द्वारा हटाया गया था। और बंग विभाजन, तो ये आपका बंगाल विभाजन या फिर बंग विभाजन लॉर्ड कर्जन के द्वारा। तो इस प्रकार से आपका यहाँ पे उत्तर जो है आपका यहाँ पे ए सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, भारत में प्रथम रेलवे लाइन किस ब्रिटिश गवर्नर के समय बिछाई गई थी? वेरी इंपॉर्टेंट, ब्रिटिश गवर्नर पूछा गया है जो रेलवे लाइन बिछाया गया था, तो इसका आंसर आप सभी लोग याद रखेंगे लॉर्ड डलहौजी हो जाएगा, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं अगला प्रश्न है, कहता है निम्नलिखित में से किसने बंगाल में द्वैत शासन प्रणाली को समाप्त किया था? द्वैत शासन प्रणाली यानी डुअल गवर्नमेंट, तो इसका आप सभी लोग आंसर याद रखेंगे। थर्टी थ्री का सही आंसर आपका यहाँ पे वारेन हेस्टिंग हो जाएगा, ऑप्शन आपका यहाँ पे सी हो जाएगा। अब अगला प्रश्न है कि सर थॉमस मुनरो किन वर्ष में मद्रास के गवर्नर रहे थे? सर थॉमस मुनरो, तो इसका आंसर आपका यहाँ पे बी हो जाएगा, 1819 से लेकर के 26 के बीच में, करीबन देखा जाए तो आपका सात आठ साल यहाँ पे माना जाता है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। अगला प्रश्न है कि निम्नांकित में से किसका सुम्मिलित नहीं है? निम्नलिखित में से पूछा गया है किसका सुम्मिलित नहीं है, तो 35 का सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी लॉर्ड कैनिंग उच्चतम निष्क्रियता। तो ऑप्शन आपका लॉर्ड लॉर्ड कार्नवालिस देखा जाए तो स्थायी बंदोबस्त याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। लॉर्ड वेलेस्टी के वेलेजली की बात करें तो सहायक संधि के द्वारा इसके द्वारा शुरू किया गया था। और लॉर्ड डलहौजी व्यापगत सिद्धांत, तो आप तीनों याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट आपके लिए बन जाता है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। किसकी पदावधि में महिलाओं तथा बच्चों की कार्यावधि के घंटों की सीमित करने तथा स्थानीय शासन को आवश्यक नियम बनाने के लिए प्राधिकृत करने के लिए प्रथम फैक्ट्री अधिनियम का अभिग्रहण किया गया? तो ये किया गया था आपका लॉर्ड रिपन के द्वारा। क्या हो जाएगा? लॉर्ड रिपन, ऑप्शन आपका यहाँ पे सी हो जाएगा। अब इसमें भी आपका मिलान करना है, 37 का अच्छे से इसको मिलान करिए और बताइए कि आप क्या मिलान कर पा रहे हैं। ठीक है, थर्टी सेवन का बताइए, वीडियो रोक लीजिए फिर इसको आराम से मिलान कीजिएगा। तो सबसे पहले आप सभी लोग देखिए कि व्यक्त व्यापगत का सिद्धांत अभी मैंने आपको बताया लॉर्ड डलहौजी। उसके बाद सती प्रथा का जो निषेध किया था वो विलियम बैटिंग के द्वारा किया गया था। और जो आपका यहाँ पर व्या, व्यापगत सिद्धांत जो है ये आपका चला जाएगा ये आपका चला जाएगा जो आपका यहाँ पे स्वायत्त शासन जो है आपका चला जाएगा लॉर्ड रिपन, और जो आपका लॉर्ड कर्जन जो है बंगाल विभाजन। तो इस प्रकार से आपका उत्तर यहाँ पे ए हो जाएगा। ठीक है, आगे देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। कहता है भारत में प्रथम रेल लाइन का निर्माण किन नगरों के बीच में हुआ था, यानी किसके बीच में ये चला था, ये आपका पूछा गया है। तो आपका मुंबई से थाने के बीच में चला था अठारह सौ अंठावन। ठीक है, आप इसको अच्छे से याद रखिएगा। आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से किस पर ब्रिटिश संसद में महाभियोग का मुकबला, मुका, मुकदमा चलाया गया था? महाभियोग का मुकदमा। तो इस प्रकार से इसका आंसर आप सभी लोग सही सही आंसर करिएगा तो वारेन हेस्टिंग हो जाएगा, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। ये देखिए दो बार एग्जाम में पूछा गया है। अगला प्रश्न है कि तथाकथित कुशासन के आधार पर किस गवर्नर जनरल ने अवध राज्य के प्रशासन को ले लिया था? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो इसका आंसर आपका लॉर्ड डलहौजी हो जाएगा, ऑप्शन आपका यहाँ पे 40 का सी सही आंसर हो जाएगा। स्थायी बंदोबस्त किसके शासनकाल में प्रारंभ हुआ था? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न। तो स्थायी जो बंदोबस्त था देखा जाए तो आपका ऑप्शन 41 का क्या हो जाएगा, लॉर्ड कार्नवालिस हो जाएगा, याद रखिएगा लॉर्ड कार्नवालिस। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे भारत में स्थानीय स्वायत्त शासन का जनक माना जाता है? स्वायत्त शासन का जनक माना जाता है। तो 42 का राइट आंसर देखा जाए तो आपका लॉर्ड रिपन हो जाएगा, ऑप्शन आपका यहाँ पे डी हो जाएगा। भारत में न्यायिक संगठन की स्थापना किसने किया था? भारत में न्यायिक संगठन की जो स्थापना है वो किसके द्वारा किया गया था? तो इसका आंसर आपका 43 का देखा जाए तो लॉर्ड कार्नवालिस हो जाएगा, ऑप्शन आपका यहाँ पे बी सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस गवर्नर जनरल ने भारत की प्रसंविदाबद्ध सिविल सेवा यानी covenanted civil service of India का सृजन किया, जो कालांतर में भारतीय सिविल सेवा के नाम से जानी गई? तो इस प्रकार से इसका सही आंसर आपका सी हो जाएगा, कार्नवालिस। क्या हो जाएगा? कार्नवालिस। आगे देखते हैं, निम्न में से यानी निम्न में से सहायक संधि सर्वप्रथम स्वीकार किसने किया था? तो सहायक संधि पूछा गया है, तो इस प्रकार से इसका आंसर आपका यहाँ पे बताइए क्या होगा। तो 45 का सही आंसर आपका यहाँ पे ए हो जाएगा, हैदराबाद के निजामों ने ये आपका सर्वप्रथम सहायक संधि स्वीकार किया गया था। आप इसको अच्छे से याद रख कर लीजिएगा। आते हैं क्वेश्चन नंबर 46 पे, इसको अच्छे से देखिएगा। बोला गया है कि भारत में ब्रिटिश औपनिवेशिक शासन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। आराम से पढ़िए फिर इसको आंसर कीजिएगा, ठीक है। तो इसका आंसर आप सभी लोग अच्छे से नोट डाउन कर लीजिए, केवल एक और तीन हो जाएगा। यानी महात्मा गांधी गिरमिटिया यानी इंडियन इंडेंचर्ड लेबर प्रणाली के उन्मूलन से सहायक थे। और तीसरा कहता है कि भारत के लोगों द्वारा नमक कानून तोड़े जाने के परिणाम स्वरूप औपनिवेशिक शासकों द्वारा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को अवैध घोषित कर दिया गया था। तो इस प्रकार से आपका उत्तर यहाँ पे डी हो जाएगा। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 47, निम्नलिखित में से कौन सी जोड़ी गवर्नर जनरल और घटना सम्मिलित है, बताइए। तो इसका आंसर आप सभी लोग याद रखिएगा, लॉर्ड डलहौजी का विलय नीति। बहुत ही ये चर्चा में रहता है, हमेशा ये एग्जाम में पूछा जाता है।
अगला प्रश्न है कि भारत में ब्रिटिश साम्राज्य के दौरान निम्नलिखित वायसरायों पर विचार कीजिए। आंसर हो जाएगा ऑप्शन, देखिए इंपॉर्टेंट है, इसको अच्छे से नोट कर लीजिएगा और इसको सही क्रम में बताइएगा। तो देखिए आपका लॉर्ड लॉर्ड कर्जन, उसके बाद लॉर्ड चेम्सफोर्ड, लॉर्ड हार्डिंग, उसके बाद आपका लॉर्ड इरविन। तो इस प्रकार से आपका यहाँ पे उत्तर पदावधियों का सही कालानुक्रम पूछा गया तो आपका उत्तर यहाँ पे ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि ब्रिटिश भारत की राजधानी का कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरित किसके काल में क्रियान्वित हुआ था? तो इसका आंसर 49 का देखा जाए तो आपका ऑप्शन बी हो जाएगा लॉर्ड हार्डिंग। याद रखेंगे सभी लोग, लॉर्ड हार्डिंग आपका उत्तर हो जाएगा। ठगों के दमन में निम्नलिखित में से कौन संबंध था? ठगों के दमन में तो आपका 50 का देखा जाए तो आपका कैप्टन स्लीमैन हो जाएगा। क्या हो जाएगा? कैप्टन स्लीमैन। अगला प्रश्न है कि भारत में पहली रेलवे लाइन कब शुरू हुआ था? तो आप सभी को पता ही होगा, भारत में जो प्रथम रेलवे लाइन शुरू हुआ था अठारह सौ तिरपन में हुआ था और मुंबई से थाने के बीच में ये चलाया गया था, ठीक है, डलहौजी के समय में। पेशवाई को कब समाप्त किया गया था बताइए? पेशवाई को ये कब समाप्त कर दिया गया था? तो करीबन देखा जाए तो आपका यहाँ पे 52 का सही आंसर आपका यहाँ पे बताइए क्या होगा? तो 1817 हो जाएगा। क्या हो जाएगा? 1817 में। अगला प्रश्न है कि भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण की स्थापना किसके काल में हुई थी? तो ये किसके काल में किया गया था? तो आपका लॉर्ड कैनिंग हो जाएगा, ऑप्शन आपका यहाँ पे सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि लॉर्ड कार्नेवालिस की कब्र कहाँ पर स्थित है? तो लॉर्ड कार्नेवालिस का जो कब्र है ये आपका देखा जाए 54 का, तो इसका आंसर आपका यहाँ पे गाजीपुर हो जाएगा। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हो ना सके पूछा जा सके, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन भारत का एकमात्र यहूदी वायसराय था? बहुत इंपॉर्टेंट है, यहूदी वायसराय पूछा गया है। तो इस प्रकार से इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा बताइएगा, सही आंसर कीजिएगा तो आपका उत्तर यहाँ पे लॉर्ड रीडिंग हो जाएगा। 55 का सही आंसर आपका यहाँ पे डी हो जाएगा। आगे देखते हैं अगला प्रश्न है कि किस कंपनी ने सर्वप्रथम भारत में रेल यात्रा प्रारंभ किया था? तो इसका आंसर आपका छप्पन का देखा जाए तो आपका यहाँ पे बी हो जाएगा, ग्रेट इंडियन पेनिनसुला रेलवे हो जाएगा, ऑप्शन आपका यहाँ पे बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि अधोलिखित युग्मों में से कौन सुमेलित है बताइएगा, इसका आंसर क्या होगा? तो सुमेलित पूछा गया है तो इसका आंसर आपका यहाँ पे अठारह सौ छप्पन में अवध का विलयन किया गया था, ऑप्शन आपका यहाँ पे सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि प्राचीन स्मारक संरक्षण एक्ट किस गवर्नर जनरल के कार्यकाल में पारित हुआ था? आंसर हो जाएगा ऑप्शन 58 का सी हो जाएगा, लॉर्ड कर्जन। 1905 में बंगाल विभाजन हुआ था, आप इसको अच्छे से याद रखिएगा। अगला प्रश्न है कि 1802 की बसिन की संधि, याद रखिएगा बहुत ही महत्वपूर्ण है कि बसिन की संधि पर हस्ताक्षर किसके मध्य में हुआ था?
तो इसका आंसर आपका 59 का देखा जाए तो आपका अंग्रेज तथा बाजीराव द्वितीय हो जाएगा, ऑप्शन आपका यहाँ पे बी हो जाएगा। विलियम बैटिंग के द्वारा सती प्रथा किस वर्ष समाप्त किया गया था? तो ये किया गया था आपका ऑप्शन 60 का देखा जाए तो आपका अठारह सौ उनतीस हो जाएगा, ऑप्शन आपका यहाँ पे सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि ब्रिटिश भारतीय राज्य क्षेत्र का अंतिम प्रमुख विस्तार हुआ था कौन से समय में? बताइए कौन से समय में हुआ था? तो डलहौजी के समय में किया गया था, ऑप्शन आपका यहाँ पे 61 का बी हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन एक सही सुमेलित है? इनमें से पूछा गया है कौन एक आपका सही सुमेलित है, तो 62 का ऑप्शन आपका यहाँ पे सी हो जाएगा, लॉर्ड वेलेजली। क्या हो जाएगा? लॉर्ड वेलेजली, चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध। आप इसको अच्छे से याद रखिएगा। आगे देखते हैं, चलिए अगला प्रश्न है कि भारत में कर्जन के प्रशासन की तुलना औरंगजेब से किसने किया था? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। भारत में कर्जन के प्रशासन की तुलना औरंगजेब से किसने किया था? तो सही आंसर देखा जाए तो आपका उत्तर हो जाएगा option B, G K Gokhale, Gopal Krishna Gokhale, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है कि लॉर्ड वेलेजली के सहायक संधि को स्वीकार करने वाला पहला मराठा सरदार कौन था? वेरी इंपॉर्टेंट है, इसको आप रट लीजिएगा। तो आप इसका आंसर याद रखिएगा, ऑप्शन आपका पेशवा बाजीराव द्वितीय हो जाएगा, ऑप्शन आपका यहाँ पे ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि इनमें से किस वर्ष बंगाल से दासों के निर्यात को रोक दिया गया था? दासों के निर्यात को रोक दिया गया था, तो 65 का सही आंसर देखा जाए तो आपका सत्रह सौ नवासी हो जाएगा, ऑप्शन आपका यहाँ पे बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि फूट डालो और राज करो राजनीति जो है वो आपका जो रणनीति है किसने अपनाए थे? बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो ये जो रणनीति अपनाया गया था ये लॉर्ड कर्जन के द्वारा अपनाया गया था, जो कि बहुत ही चर्चा में हमेशा एग्जाम में रहता है। तो आंसर आपका ए हो जाएगा। अगला प्रश्न सिक्सटी सेवन देखते हैं कि निम्नलिखित पर विचार कीजिए जिन्होंने लॉर्ड वेलेजली के साथ सहायक संधि की थी और उनके द्वारा किए गए संधियों का सही कालानुक्रम नीचे दिए गए कूट से पता कीजिए या फिर बताइए इसको अच्छे से। तो 67 का सही आंसर देखा जाए तो आपका उत्तर क्या होगा बताइएगा। तो आपका यहाँ पे हैदराबाद, उसके बाद मैसूर, फिर अवध, फिर आपका यहाँ पे सिंधिया। तो इस प्रकार से आपका यहाँ पे उत्तर आपका यहाँ पे ए हो जाएगा। आगे देखते हैं अगला प्रश्न है कि सहायक संधि को किसके काल में क्रियान्वित किया गया था? सहायक संधि को तो ये किया गया था, आप इसको अच्छे से याद रखिएगा, लॉर्ड वेलेजली के समय में किया गया था। किसके समय में? लॉर्ड वेलेजली के समय में। आगे देखते हैं अगला प्रश्न क्या है, कहता है कि लॉर्ड डलहौजी द्वारा अवध का अंग्रेजी राज्य में विलयन या फिर विलय निम्न में से किस रीति से हुआ था? तो ये आपका हुआ था ऑप्शन 69 का देखा जाए तो आपका क्रू सॉरी कुप्रशासन के कारण, याद रखिएगा कुप्रशासन के कारण। अगला प्रश्न है कि इनमें से किस गवर्नर जनरल ने सबसे पहले पृथक निर्वाचन मंडल की व्यवस्था मुसलमानों को जीतने व उनके या फिर वह उन्हें कांग्रेस के विरुद्ध करने के लिए इस्तेमाल किया था?
तो आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी लॉर्ड मिंटो। क्या हो जाएगा? लॉर्ड मिंटो आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है 71, कहता है निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? तो आपका 71 का देखा जाए तो आपका वर्नाक्युलर प्रेस एक्ट कर्जन के द्वारा, ये आपका ऑप्शन गलत है। आप ये देख लीजिए कि पिट्स इंडिया एक्ट आपका वारेन हेस्टिंग के समय में हुआ था, जो कि महत्वपूर्ण है, और doctrine, doctrine of lapse Dalhousie, Ilbert bill जो हुआ था रिपन के समय में हुआ था। तो तीनों चर्चा में है, आप इसको अच्छे से याद रखिएगा। निम्न में से कौन चतुराईपूर्ण निष्क्रियता की नीति के साथ जुड़ा हुआ है? चतुराईपूर्ण, तो आप इसको अच्छे से याद रखिएगा। चतुराई कौन, चतुर कौन था, तो मान के चलिए इस तरीके से याद रखिएगा, चतुर जो था वो जॉन लॉरेंस था। तो इस प्रकार से ऑप्शन आपका डी हो जाएगा, ठीक है, 72 का। अगला प्रश्न है कि सहायक संधि व्यवस्था को स्वीकार करने वाला प्रथम भारतीय देशी शासक कौन था? तो आपका उत्तर 73 का ऑप्शन बी हो जाएगा, हैदराबाद के निजाम। क्या हो जाएगा? हैदराबाद के निजाम आपका सही आंसर हो जाएगा। आगे देखते हैं 74 क्या कहता है कि ब्रिटिश, एक सेकेंड अच्छे से देखेंगे इसको हम, ब्रिटिश साम्राज्य में अवध का विलयन हुआ था कब? तो ब्रिटिश साम्राज्य में देखा जाए तो वर्ष 1856 में हुआ था, ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि भारत में अंग्रेजों के समय प्रथम जनगणना कब हुआ था? तो मैंने आपको बताया ना, जब जनगणना हुआ था तो उस टाइम आपका लॉर्ड मेयो के कार्यकाल में हुआ था, ऑप्शन आपका यहाँ पे 75 का सी हो जाएगा। अब इसमें आपका मिलान करके बताना है। अभी आप इसको देखिएगा, ये आपका एक नट बोल्ट जैसा होता है ना, वो लगाया गया है ताकि बुक जैसे क्या है कि फ़ैन वगैरह से उड़ने लगता है, तो आप इसको थोड़ा सा इग्नोर कीजिएगा। इसमें देखिए चूक का सिद्धांत, हड़प नीति और डाइट्राइन ऑफ, तो ये आपका पूछा गया है कि ये किससे संबंधित है बताइए। तो 76 का बताइए क्या होगा। तो सबसे पहले इसको आप जानिएगा, ये आपका बैटिंग से संबंधित है और यहाँ पे पूछा गया है, एक सेकेंड, ये बैटिंग से संबंधित नहीं है। चूक का सिद्धांत, हड़प नीति, तो ये आपका देखा जाए 76 का, तो ये आपका संबंधित है डलहौजी से, याद रखिएगा, थोड़ा सा मिस्टेक होता है कभी कभी। डलहौजी से पहले मैं खुद से मिलाता हूँ फिर देखता हूँ। और उसके बाद बंगाल का विभाजन सभी को पता है, कर्जन हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद बंगाल में दोहरा शासन जो है आपका क्लाइव के समय में हुआ था। और सामाजिक जो सुधार था, आप इसको याद रखिएगा, सामाजिक सुधार आपका बैटिंग से संबंधित है। ये आपका बंगाल में दोहरा दोहरा ये आपका यहाँ पे ऐसे हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से 76 का ऑप्शन आपका यहाँ पे सी हो जाएगा। अगर आपको अभी भी कंफ्यूजन हुआ है तो मैं एक बार फिर से मिला देता हूँ ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो। देखिए एक आपका तीसरे में चला जाएगा, बंगाल विभाजन आपका जो है आपका चला जाएगा किसमें, तो कर्जन में चला जाएगा। और बंगाल में दोहरा शासन जो है आपका चला जाएगा क्लाइव के समय में। और सामाजिक सुधार जो है आपका बैटिंग से संबंधित है। तो आपका यहीं पर यह सेट समाप्त होता है। तो देखिए आपका जो टॉपिक मैंने कंप्लीट कराया है कौन सा, तो गवर्नर जनरल और वायसराय, इसमें आपका एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। अगर आपको ये लगता है कि मेरा मेहनत आपके लिए थोड़ा भी सहयोग किया है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर भी कर दिया कीजिए ताकि और भी आपके जो दोस्त वगैरह हैं वो लोग भी देख पाएँ और अपना ये टॉपिक क्लियर कर, कर पाएँ, ठीक है। आगे मिलते हैं एक नई वीडियो में। जय, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।